बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद सलमान, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Master Coaching Center। आज की जो क्लास है वो हमारी है फ़िज़िक्स की, physics first year की, और जितने भी टॉपिक हैं इंशाल्लाह इस चैप्टर के सारे कवर करेंगे। एक लेक्चर अपलोड हो चुका है और डेली आपको रात को साढ़े आठ बजे आज से लेके जितने भी वीक तक है चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर 3, चैप्टर 4 की वीडियो मिल जाएगी। और वो स्टूडेंट जो इसके बाद देखेंगे वो उनको इस चैनल पे लाजमी सारी वीडियोस एक प्लेलिस्ट मैंने बना दी है और चैप्टर 2 के नाम से आप जितनी भी प्लेलिस्ट में जितने भी टॉपिक्स है, कोई भी आपको समझना हो, कभी भी समझना हो, आप उस प्लेलिस्ट में जाओ और वहाँ से आप इसको समझ सकते हो। तो सारे टॉपिक्स को मैंने अलग से क-, अ, मेंशन कर दिया है वहाँ पर, और जो टॉपिक आपको समझना हो वो आप समझ सकते हो। इस चैप्टर में तीन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आज मैं करा रहा हूँ और बाकी आगे की वीडियो में और इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको मिलेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो के ऊपर। तो आज का जो लेक्चर है वो Resultant of vector है, इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग में ये सवाल आ सकता है, सही है, क्योंकि ये जो एक चैप्टर है चैप्टर नंबर 2, इस चैप्टर में न्यू बुक के अंदर क्या चेंजिंग की है। एक तो कुछ इररिलेवेंट टॉपिक थे जो पुरानी बुक में भी नहीं आते थे, वो हटा दिए गए। दूसरा क्या किया है, एक चैप्टर नंबर जो ओल्ड बुक था, ओल्ड बुक में चैप्टर 2 था, चैप्टर 3 था और चैप्टर 4 था, इन तीन चैप्टर के टॉपिक्स को मर्ज कर दिया है इस पूरे चैप्टर में। तो अगर बेसिक इस चैप्टर की समरी लूँ तो इस चैप्टर के अंदर इन तीनों चैप्टर से रिलेटेड टॉपिक नज़र आएगा। किस तरह से, चैप्टर 2 स्केलर वेक्टर का टॉपिक है, चैप्टर 3 इक्वेशन ऑफ मोशन का टॉपिक है, चैप्टर 4 टू डायमेंशन मोशन भी इसी चैप्टर के अंदर इन्होंने कवर किया है। तो आपके पास जो थर्ड सेकंड चैप्टर है उसके अंदर ओल्ड बुक के तीन चैप्टर को मर्ज करके एक चैप्टर के अंदर रखा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिटेल की है, बहुत, अ, टॉपिक को मिनिमाइज़ किया है, इररिलेवेंट टॉपिक को, छोटे टॉपिक को हटा दिया गया है जो नहीं आते थे, और बाकी मेन टॉपिक को रखा गया है जो इम्पोर्टेंट और अच्छे टॉपिक है जिनको आगे समझना और ज़रूरी होता है, सही है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो पे। सबसे पहले तो Resultant of vector, पीछे भी हमने किया था कि दो वेक्टर या दो से ज़्यादा वेक्टर को जब ऐड करते हैं तो लास्ट में एक रिजल्टेंट वेक्टर मिलता है, उस रिजल्टेंट वेक्टर को बोलते हैं Resultant of vector जो हमें ऑब्टेन्ड होता है। मैंने पीछे समझाया था ना कि एक ए वेक्टर बनाया, फिर एक बी वेक्टर, एक सी वेक्टर, जब इन तीनों वेक्टर को ज्वाइन करके लास्ट एक वेक्टर मिलाया था, ये हमारा रिजल्टेंट। ये ऐसा वेक्टर होता है जो ए वेक्टर, बी वेक्टर और सी वेक्टर का कंबाइन इफेक्ट देता है, वो कहलाता है इसका रिजल्टेंट वेक्टर, सही है। तो यहाँ पर इसलिए ना resultant vector indicate combined effect of individual vector, सही है। अब हमारे पास मेन टॉपिक है Addition of vector. इसकी दो प्रॉपर्टी है, एक कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है और दूसरी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एग्जाम में ये दोनों आती है, या तो इस तरह आ सकती है या इस तरह लिखी हुई आ जाए। Commutative property A plus B is equal to B plus A आपके पास प्रॉपर्टी है।
क्या है? है तो अगर देखो आप इतना छोटा सा आपको सवाल नजर आ रहा है, लेकिन इसमें फिगर कंपलसरी और मस्ट है। अगर आप फिगर को प्रॉपर नहीं बनाओगे, फिगर को प्रॉपर नहीं समझोगे, तो इस सवाल को आपको कभी भी समझ नहीं आएगा। तो प्रॉपर फिगर को समझना ज़रूरी है। जैसे मैं फिगर बना रहा हूँ वैसी मैंने यहाँ डिस्क्रिप्शन लिखी, इसीलिए अगर आप फिगर में कोई चेंजिंग करोगे तो आपको ये डिस्क्रिप्शन में चेंजिंग करनी पड़ेगी। देखो मैंने क्या लिखा है, consider two vector A and B, दो वेक्टर लूंगा ए एंड बी, तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक ए वेक्टर बना दिया ये, सही। फिर मैं वेक्टर बनाऊंगा बी। अब बी वेक्टर को इस तरह करूंगा कि ए वेक्टर के साथ ऐड हो रहा है, तो ये मेरा वेक्टर हो गया बी। एक वेक्टर ए आ गया, एक वेक्टर बी आ गया। मैंने इसको नाम दिया ओ, इस पॉइंट को नाम दिया ए। तो मुझे पता चल गया ए वेक्टर जो है वो ओ ए लाइन से रिप्रेजेंट है। इस पॉइंट को मैंने नाम दिया सी, तो ए से लेके सी तक मेरा बी वेक्टर है। अब मैं अगर इसके रिजल्टेंट की बात करूं तो रिजल्टेंट क्या होता है, फर्स्ट वेक्टर से लास्ट वेक्टर तक होता है। तो ये रिजल्टेंट की लाइन आ गई। देखो एरो बनाना जरूरी है, देखो जहां से वेक्टर जहां तक जा रहा है वहीं से एरो। अब फॉर एग्जांपल वेक्टर नीचे आ रहा होता तो एरो यूं आता, सही है। तो ये आपके पास जो रिजल्टेंट नजर आ रहा है वो ए को बी से ऐड करने पर ये लाइन ऑब्टेन्ड हो रही है। लेफ्ट हैंड साइड ये है कि जब रिजल्टेंट कर रहे हैं ए प्लस बी तो ये आर वेक्टर ऑब्टेन्ड हो रहा है, इसको आर नाम दे दिया। फिर इसी डायग्राम के अंदर मैं क्या करूंगा, देखो अब मैं सारी काम रेड से कर रहा हूँ, आपको नज़र अच्छे से समझ आ जाएगा। फिर ए वेक्टर के अपोजिट ए वेक्टर बनाऊंगा पैरेलल, तो देखो ए वेक्टर जैसा बनाया हो वैसा। अब ऐसा नहीं है कि आपने ए वेक्टर यूं लिया है अब अगला वेक्टर यूं बना रहा हो, तो एग्जाम में डायग्राम एग्जामिनर कट कर देगा। तो होनी पैरेलल चाहिए। देखो जितनी टेढ़ी यहाँ लाइन आ रही है उतनी ही टेढ़ी मैंने सामने भी बनाई है, नजर आ रही है आप लोगों को। थोड़ी बहुत उन्नीस बीस होगी चल जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा फर्क होगा एग्जामिनर कट कर देगा, फिर एग्जाम में मार्क्स नहीं देगा, सही है। तो ए वेक्टर के अपोजिट ए वेक्टर आ गया और बी के अपोजिट बिल्कुल बी वेक्टर। तो जैसे बी वेक्टर जा रहा है वैसे आपने बी वेक्टर बना लिया और लिख भी दिया इस पे बी वेक्टर। अब अगर आप बी वेक्टर को देखो और ए वेक्टर को देखो तो नज़र आ रहा है कि बी वेक्टर ए से ऐड हो रहा है, और जब बी वेक्टर ए से ऐड हो रहा है तब भी रिजल्टेंट हमें यही वाली लाइन मिल रही है बी को ए से ऐड करने पर। तो हुआ ये कि commutative property of vector addition या commutative law of vector addition proof होता है। ए प्लस बी किया जाए या बी प्लस ए किया जाए, आंसर दोनों सूरतों में सेम आता है। एग्जाम में आपने ये डायग्राम प्रॉपर बनानी है, ओ ए सी और जो लास्ट पॉइंट है उसको नाम मैंने दिया है बी, क्योंकि मैंने यहाँ पर ओ ए सी बी लिखा हुआ है। अगर यहाँ पर आप ओ ए बी सी लिखोगे तो इस पॉइंट को बी और इसको सी नाम दोगे, सही। देखो डायगोनल हमारा ये जो लाइन नजर आ रही है ओ सी रिजल्टेंट की डायगोनल रिप्रेजेंट द resultant vector है, बहुत छोटा, सारा काम डायग्राम के ऊपर है। क्लियर, डायग्राम समझ सकते हो, समझ लो अच्छे से, तो आप ये थोड़ी बहुत चीज़ें चेंजिंग कर लो तो एग्जाम में मार्क्स नहीं कटेंगे, लेकिन डायग्राम सही नहीं होगी तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, सही। आगे बढ़ते हैं, associative law of vector addition.
लॉ को देख लो पहले तो, इसमें तीन वेक्टर है, एसोसिएटिव लॉ में तीन वेक्टर होते हैं, ए बी एंड सी। तो लॉ स्टेट करता है, state that sum of vector remaining same irrespective to their order और grouping which they are rearrange. तो consider A B and C, तीन वेक्टर लेने इस तरह ऐड। पहले ए को आपने बी से ऐड करना है, देन इस वेक्टर को सी से ऐड कराना है। इस पार्ट में पहले बी और सी ऐड होंगे, देन ए वेक्टर को बी सी में ऐड करेंगे। देखो किस तरह बनेगी, इसकी डायग्राम समझना ही ज़रूरी है। सबसे पहले ए वेक्टर बनाऊंगा, ये मेरा ए वेक्टर हो गया, सही है। फिर मैं वेक्टर बनाऊंगा बी, तो मैं ए वेक्टर के बाद ले लेता हूँ बी वेक्टर। साफ सुथरी बड़ी डायग्राम बनाओ तो अच्छा रहेगा आपके लिए। ए वेक्टर बना लिया, बी वेक्टर बना दिया, आपने नाम दे दिया इस पॉइंट को पी क्यू आर, सही है। उसके बाद आपने पहले इन दोनों को ऐड करना है। जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो ये लाइन आ जाएगी ए प्लस बी। देखो ये रिजल्टेंट बनेगा, रेड लाइन जो, जो कि है ये है ए प्लस बी वेक्टर का। आगे बढ़ते हैं, अब मुझे इसी डेरिवेशन में इस पार्ट के अंदर सॉल्यूशन में ए प्लस बी को सी से ऐड करना है, तो मेरा सी वेक्टर बनाना है। अब सी वेक्टर देखो मैंने यहाँ बनाया, ये रहा मेरा सी वेक्टर, यहाँ लिखूंगा ये मेरा सी वेक्टर है। ए प्लस बी को जब मैं सी से ऐड कर रहा हूँ तो देखो ये मेरे पास लाइन ये वाली आ रही है, नीचे वाली देख रहे हो, लाइन को मैं सीधा बनाने की कोशिश में हूँ क्योंकि मैं स्केल वगैरह तो इस्तेमाल नहीं कर रहा, इसीलिए थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी नज़र आ रही है, आप स्केल से बनाओगे। अब देखो ये ए वेक्टर था, ये सी वेक्टर था। जब आपने ए बी को, ए प्लस बी के वेक्टर को सी से ऐड किया, आपके पास ये वाली लाइन मौजूद आ गई। इस लाइन को आप नाम दे दो, देखो पी क्यू आर, और इस पॉइंट को नाम दे दो एस। तो अब आप एक चीज़ नोट रख लो अपने पास साइड में कि जब आपने ए बी सी को ऐड किया, एक Resultant of vector आर आया जो किस लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, आपकी ओ एस वाली लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको रिप्रेजेंट करेगा, ओ एस, सही है। अच्छा, अब मैं एक चीज़ यहाँ पर आपको लिख के समझाता हूँ, मैंने मिटा इसलिए दिया पीछे का कि आपको समझ आए। अब देखो मैंने क्या किया, एक पहले ये लेफ्ट हैंड साइड नीचे सॉल्व हुई, रिजल्टेंट ए प्लस बी। अगर मैं रिजल्टेंट की बात करूँ, देखो ये जो रेड से नीचे लाइन है ये पी एस, ये Resultant of vector को रिप्रेजेंट कर रही है। ए प्लस बी वेक्टर वाली लाइन ये है पी आर, तो पी आर वाली लाइन को मैंने किससे ऐड किया, आर एस वाली लाइन से। देखो ये तो मेरे पास रिजल्टेंट ये ऑब्टेंड हुआ। अब ऊपर वाले पार्ट के लिए राइट हैंड साइड के लिए मैं देखो क्या करूंगा, इसी डायग्राम को लूंगा। अब डायग्राम में ग्रीन से चेंजिंग करूंगा। इस डायग्राम में या इस पार्ट के अंदर पहले मुझे बी सी को ऐड करना है। वेक्टर बी आपको देखो ये लाइन जाती हुई नजर आ रही है, सी की ये लाइन नजर आ रही है। पहले बी सी को ऐड करेंगे तो ये वाली लाइन आएगी।
तो जब आप बी और सी को ऐड कर रहे हो तो आपको कौन सी लाइन ऑब्टेन्ड हो रही है, क्यू एस की, सही है। देन आपने क्या करना है, ऊपर बी सी ए से ऐड होगा तो ए वेक्टर ये रहा, ये रहा ए वेक्टर। इस वेक्टर को ये बी सी वाली लाइन यहाँ लिख देता हूँ, बी प्लस सी। इससे जब ऐड करा रहे हैं तो अब हमारे पास रिजल्टेंट सेम लाइन आ रही है पी एस। तो जब मैंने ए वेक्टर लिया और इसको बी प्लस सी वेक्टर से ऐड किया और रिप्रेजेंट करूँ तो ए वेक्टर कौन सी लाइन से रिप्रेजेंट हो रहा है, P Q. B plus C कौन सी लाइन से रिप्रेजेंट हो रहा है, क्यू एस से। अगर इसकी बात करूं तो रिजल्टेंट मुझे मिल रहा है पी एस। इस सूरत में भी देखो रिजल्टेंट पी एस मिला, ए वेक्टर आपके पास पी क्यू था और बी प्लस सी वेक्टर आपका क्या है, Q R plus R S, सही है। तो ये वेक्टर आपके पास मिला, या इसको आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, इसकी जगह बी प्लस सी आपके पास क्या है, क्यू एस, सीधा सीधा, सही। तो ये आपके पास दो साइड प्रूव हुई, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, दोनों में आंसर आपके पास पी एस आया। इस वजह से हम लिखेंगे thus from equation A and equation 2, A plus B plus C करें या ए को बी प्लस सी के आंसर से ऐड करें, ये हमारा कहलाता है associative law of vector addition. ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, एसोसिएटिव लॉ बड़ा है और कम्यूटेटिव लॉ छोटा है, लेकिन डायग्राम दोनों में कंपलसरी है और प्रॉपर पेंसिल से आपने बनानी है, सही। अगर पेंसिल से आप डायग्राम प्रॉपर नहीं बनाओगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, सही। आगे बढ़ते हैं, कुछ बेसिक डेफिनेशन है Subtraction of vector की। Vector can not subtract directly, vector direct subtract तो नहीं हो सकते। अब अगर एक ए वेक्टर है, एक बी वेक्टर है, ए वेक्टर, और अगर मुझे करना है ए वेक्टर को बी से माइनस, तो करना मुझे क्या पड़ेगा, पहले मैं ए वेक्टर ही लूँगा, माइनस बी वेक्टर बोल रहा है तो बी वेक्टर की नेगेटिव वेक्टर बनाऊंगा। तो ये रहा बी वेक्टर, आपको नजर आ रहा है। किसी भी वेक्टर को जब नेगेटिव करते हैं, पीछे मैंने टॉपिक 1 में समझाया था कि उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। जब माइनस बी वेक्टर लूंगा, देखो एरो की डायरेक्शन चेंज हो गई, तो ए माइनस बी करूंगा तो वेक्टर जब ए प्लस बी करता तो नीचे वेक्टर बनता, ए को बी से प्लस करता। अब माइनस कर रहे हैं तो वेक्टर कहाँ जा रहा है, ऊपर, तो ये मेरा ए माइनस बी इस तरह से रिप्रेजेंट होगा, सही। तो ये डायग्राम यहाँ बताई हुई है, ए वेक्टर लिया, बी माइनस बी लिया, तो ए को बी से माइनस करना था तो जिस डायरेक्शन में बी जा रहा था उस डायरेक्शन में लिया गया। टू सब्ट्रैक्ट, ये सारी चीज़ें इसकी कैलकुलेशन दिखाई जो मैंने आपको समझाई। फिर multiplication of vector by number के वेक्टर को नंबर से अगर मुझे मल्टीप्लाई कराना हो तो क्या करना, नंबर के यहाँ पर एन थोड़ा मिटा हुआ है, सही है। When a vector is multiplied by a positive number, के वेक्टर को अगर किसी पॉजिटिव नंबर से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, इसकी मैग्नीट्यूड उतने टाइम्स बढ़ जाती। कैसे? सिंपल एक एक वेक्टर नजर आ रहा है आपको डायरेक्ट। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ किसी एन वैल्यू से तो क्या होगा, अगर इसकी एन की वैल्यू फॉर एग्जांपल 3 है तो ये वेक्टर 3 गुना हो जाएगा।
सही है। इसी तरह अगर ए वेक्टर को मैं मल्टीप्लाई कर दूं किसी और नंबर से 2 से, तो 2 टाइम्स हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो जिस भी वेक्टर को मल्टीप्लाई करेंगे जितने भी वैल्यू से वो उसी से मल्टीप्लाई में आ जाएगी। डिवीजन ऑफ वेक्टर को हम मल्टीप्लिकेशन ही समझ सकते हैं, बस डिवीजन के वक्त वेक्टर ए को जो नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे वो फ्रैक्शन वाला होगा, तो वो इस तरह से कि ए को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं किससे, वन अपॉन टू से, या बोलूं ए को 2 से डिवाइड कर दूं, तो बात वही हो गई। तो ए वेक्टर है, अगर इसको ए को मल्टीप्लाई कर दूं वन अपॉन टू से, या मैं बोलूं ए को मैं किससे डिवाइड कर दूं 2 से, तो उतने टाइम्स ये वेक्टर छोटा हो जाएगा, मतलब हाफ हो जाएगा वेक्टर। तो ये मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन कहलाती है, सही है। तो ये इसकी पॉइंट लिए मैं, when a vector is when a vector quantity divided by any positive number then magnitude decrease but direction remains same. When a vector quantity divided by negative number, किसी नेगेटिव नंबर से डिवाइड या मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा मैग्नीट्यूड डायरेक्शन भी चेंज ही होगी, सही है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जो हमारा एंड हो गया। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरों को बताएं और दूसरों को भी बोलें कि अगर आपको अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब करें, नहीं अच्छा लग रहा तो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी दूसरों के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी आपको।